माइग्रेण जिनको माइग्रेण है कितना भी पूरा ना माइग्रेण हो उसके लिए यहाँ बहुत यह चमतकारिक प्रयोग है यदि माइग्रेण में आपको राइट साइड में दर्ध होता हो तो लेफट साइड में इसकी चार-चार बूने रस डाल देजिए और यदि बाई तरफ होता हो तो दाई नाक में डाली है और दाई तरफ होता हो तो बाई नाक में डाली है इतना ही ध्यान रखना है सिर्फ एक नाक में चार पांच बूंद रस टपकाना है और माइग्रेन से हमेशा के लिए आपको मेलेगी मुक्ती बहुत ही गुणकारी है अगस्त के पत्यों का रस निकाल करके निचोड करके चार-चार बूंद आप दोनों ही नासिका में डालें, दोनों नाक में चार-चार बूंद रस सुभा खाली पे टपकाएं, इससे थोड़ी सी नाक में लगती है, परन्तु आप देखेंगे अंदर का जो कफ है, वलगम है, वो सब निकल जाएगा और साइनस से और जो अलर्जिक प्रावलम है आपको उससे हमेशा के लिए मिलेगी मुक्ती तो यह बहुत ही गुणकारी है साइनस के लिए अलर्जिक प्रावलम के लिए और आपके किसी भी तरह के माईग्रेन सिर्दर्द के लिए और आँखों की पर जो बहुत ही लाबकारी जो प्रयोग है वह किसी को कब्ज की सिकायथ है तो इसको आप थोड़े से इन फूलों को उबाल करके इन पत्यों को और एक बहुत ही बहुत अच्छा और मैं यूँ कहूं कि संतों के द्वारा अनुभूत और बहुत ही गोपनी अप्रयोग है अल्सरेटिव कोलाइटिस के लिए आतों के गहाउ के लिए सूजन के लिए अंदर की इन्फेक्शन के लिए तो आपको क्या करना है कि आपको इनके पत्यों को और इसके फूलों को ले करके आपको रखना है यदि आपको ताजा मिल जाए तो इसको कूट करके रस निकाल लीजे फूलों को और पत्यों को यदि फूलों का सिजन नहीं है क्योंकि यह सिजनल है अभी सर्दी शुरू होने परीस में फूल आते हैं सरदी बढ़ जाएगी तो इन फूलों में फल बन जाएंगे लंबी लंबी फली आएंगी तो सीजन में नहीं है आप तो आपको करना है पूर पत्यों का सेवन जिदी फूल और पत्या मिल जाए तो बहुत ही गुणकारी है इसको कूट करके रस निका करने से एक घंटे बाद तक आपको कुछ भी नहीं लेना है जिससे इसका असर पूरी तरह से आपके आथों को पेट को हो और तली हुई चीजें मिर्च मिशाले या ज्यादा गरिश्ट आहर आपको नहीं लेना है कितनी भी भाइनक अलसर की सिकायत हो अलसरेटिव और भाइनक बीमारियों को भी यहां बचाता है यहां बहुत ही गुनकारी प्रयोग है और जैसे कि मैंने कहा कि मेरी माताओं बहनों को जिनको शोयत प्रदर है रक्त प्रदर है इसका पाउडर करके भी फूल और इनके पत्तियों का पाउडर करके भी वहां सेवन कर सकती है प्राद और साइंकाल और यदि रस मिल जाए तो इस ताजिब पौधे मिल जाए तो कूट करके भी आप हो इसका चार पांच चम्मच रस का सेवन एक साथ सुबह शाम दो बार कर सकती हैं यह पौधा आप घर में लगा सकते हैं आप देख रहे हैं देखने में यह कितना सुन्दर है इसके फूल कितने अच्छे हैं और देखने में यह पौधा भी बहुत ही सुन्दर लगता है तो इसको आप अपने घर में अपने आंगन में जरूर इसको लगाईए और रोगों से मुक्ति पाईए और लोगों को भी इसके लिए प्रेरित करिए और यह अगस्त का जो पुस्प है इसको शास्त्रों में बहुत ही पवित्र माना गया है हमारे शास्त्रों में इसको बहुत शुभ माना गया है तो इन फूलों को आप देव अर्चना के लिए भी भगवत जोग कर सकते हैं, घर में रख सकते हैं, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही लापकारी है, बहुत ही गुनकारी है, और विशेस करके जिनको फिट्स पड़ते हैं, जिनको दौरे पड़ते हैं, उनके लिए भी यहां बहुत ही गुनकारी पौदा है, और जिनको मूर्चा हो, करके आती है क्योंकि यहां बहुत ही निरापद है इसमें कोई नुकसान भी नहीं है तो मुर्षा को तोड़ने के लिए और कुछ समय तक लगातार इस अगस्त के पत्यों का रसनाक में डालने से उससे मिर्गी जैसी बहनक बिमारी से भी हमेशा के लिए हो जाती है छुट्ट के लिए एक सुन्दरी वर्धक पुस्पही नहीं है एक और शदिये गुणों से भारपूर बहुती दिव्य बहुती गुणकारी और लाबकारी यहां फूल है तो कितना अच्छा फूल है परन्तु रूप से ही नहीं गुणों से भी बहुत अच्छा है तो यह आंक के को निरोग रखिए अपने आपको नीरोग रखिए अपने घर कि पड़ुस को निरोग रखिए और पूरे देश को नीरोग बनाने में आप हमारा साथ दीजिए तो यह बहुत जरूरी है कि यह क्लुकितो ना पर बहुति सब्यूंत जाने बुखार के लिए कई भार ऐसा होता है कən ऐसे बुखार होते हैं बहुत सारी यह ओश्डी लेने पर विठीक नहीं होते हैं रह रह कर बुखार आता है सरी के अंदर बहुती चूटन होती हैं बहुती जलन और डर्ध होता है उस स्थिती में भी आप उसके पत्तियों का काढरा बना करके आप सेवन कर सकते हैं significa कुछे अजय से एक पत्ति के अंदर दो ती मिल यह फे इस पत्ती को इस तरह है करके इसको कूट करके इसकर पाने मिर्च से और ग Peace पानी बे उबाल करके एक डिड़ गिलास पानी में उबाली है एक चौधाई बचे छान करके पीना है आपको सुभा शाम आप नियमित रुप से पीजिए कितना भी पूरा ना भुखार हो किसी भी कारण से भुखार हो इससे पेट भी साफ हो जाएगा और इससे अंदर की इन अधर शामक भी है जिनको जैदी किसी ने कोई ऐसी चीज खाली हो जिसकी वजह से धीरे धीरे शरीर के अंदर जहर का प्रभाव हो रहा हो तो कुछ समय तक इसका काड़ा बना करके नियमित रुप से पीने से वहां परेशानी भी ठीक हो जाएगी और हमेशा के लिए आपक आगस्ट का फूल और अगस्ट का इहां ब्रिक्षण कि आतिरीकतर को बहुत शुब ने गया है तो जैसा कि मैंने कहा घर की सुंदरता के शाथ घर की सुभा के साथ इसके शुब गून से आपने परिवार को अहनत में शांती में आप कर सकते हैं अत्न थमच्टैंश इसके गुणों के द्वारा आप लावानवित हो सकते हैं, अपने घर को और पूरे देश को स्वस्त बना सकते हैं, तो आईए इन आउशदिये गुणों के संदर्व में हम आपको प्रति दिन देंगे धेर सारी जानकारियां आपके लिए एक आउशदिये गुणों से पहुदे के साथ तब तक के लिए आप दीजिये मुझे विदा